आज हम मौजूद हैं सुजोली रेंज के अयोध्य पुरुवा गाउं में यह वही जगह है जहां पर वन विभाग ने पिंजड़ा लगाया था पिछले कुछ समय पहले यहां पर ही एक बालिका को तिंदुवे ने घायल किया था एक बुजुर्ग महिला को भी अयोध्य पु करके छेत्रिय ग्रामिडों का कहना है कि यह तिंदुवा जोडे में था एक तिंदुवा तो चला गया लेकिन अब दूसरा तिंदुवा यहां पर हाहकार मचा रहा है जो कांटीनियू पिछले दो दिनों से रात में आता है और पालतों मवेसियों और बच्चे को देखकर दोड़ता है छेते ग्रामिड सुरच्छा की मांग वन विभाग से कर रहे हैं यह देखे हमारे पीछे आम का पेड़ है ग्रामिडों के मताविक इस आम के पेड़ पर सुबा चार बजे कड़के यहां पर तिंदुवा चड़ा हुआ था और उसने पेड़ को खरोचा भी है लेकिन डाल गिर गई जिसे एक बार फिर तिंदुवा भाग गया ग्रामिडों की मांग है कि यहां पर एक बार फिर पिंजरा लगाया जाए जिसे तिंदुवा उनकी पकड में आए तास ले सकें गाउं में अंधेरा रहता है जिसको देखते हैं यहां के छेत्रिये प्रध रहे यह अयुद्या पुरुवा गउं जहां पर अंधेरा रहता है और संभावी थमले हुए हैं जहां पर तो वहां पर भी सोलर लाइट का लगवाई जाए जिससे उनको राहत मिल सके जंगली चानुरों से और यह जंगल से सटे छेत्र हैं और सबसे ज्यादा यहां पर खसल की खेती होती है और घर के अगर बरगल गण्ये लगे हुए हैं और वो तेंडूव के आस्त्रिय अस्थल बन चुके हैं जिसके चलते वो गण्ये के खेत से रात में निकल कर अपने सिकार की तलास में आबादी छेत्रों में आके पालतु मवेसियो और चेत्री बच्च वह वापस अपने घर आ चुकी है उसी अवस्था में और अभी वी गंभी रूप से वह घायल है चार बज़े रात में पेड़ पर चार बज़े के टेम में हैं हम आये थे देखे भागे घरे अच्छा इससे पहले यहीं पकड़ा गया था यहीं पकड़ा गया था वह संटर प अच्छा तो क्या मांग है आप लोग पिंजड़ा लगाए दें बस बाद खते मों क्या करना यानि उसको पकड़े हैं हम बस गुला ओला देदें पिंजड़ा लगाए दें बस और दिक्कत ठीक है अच्छा तो कब देखे थे जानुवर परसोरवा जिसी गंदे में बैठ तो आज तो लाइट लगी है गाउं में लगी है यहां पर लगी है आखरी पर हूं झाल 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 झाल